आप सभी का एक बार फिर से रागने दाट गैलरी में अगर आप भी क्ले के साथ काम करना पसंद करते हैं और बहुत ज़्यादा प्रेक्रिस क्ले के साथ करना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए काफी यूसफुल होने वाली है आज मैं आपको कुछ ऐसी चीजे बत अपसान होई जाएगा साथ में आप बहुत कम खर्च में अपनी मन पसंद चीजे बना पाएंगे और खूब सारी प्रेक्टिस कर पाएंगे तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं क्ले बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है इस तरह का कोई भी बाउल और उसके बार मैंने लिया है स्टेनर और यहां पर मैंने दो ग्लास लिये हैं आप कोई भी मेजरमेंट के लिए कप वगेरा भी ले सकते हैं बस आपको क्वान्टिटी का ध्यान रखना है जो मैं आपको आगे बताने वाली हूँ आज हम यहाँ पर कुछ ऐसी कले बनाने वाले हैं जो मॉल्डिट कले की तरह काम करती है तो मैंने उसके लिए यहाँ पर चौक पाउडर लिया है आप किसी भी कंपनी का चौक पाउडर ले सकते हैं बस इस तरह से बनाने से पहले अच्छे से उसको छानने ताकि उसमें कु इसके बाद बैने लिया है यहां पर एक टिशू पेपर जिसको कि मैंने छोटे-छोटे से टुपड़े करकर इसमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है आपको इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि जो यह हमारा टिशू पेपर है यह अच्छे से इसके अंदर बिल्कुल मि अगर यह पर दो पार्ट लेना और इसको अच्छे से धीरे धीरे इसके साथ मेक्स करते जाना है अब यहां पर इस तरह से पेस्ट बनने के बाद आपको जो दूसरा पार्ट है हमारी चूप पावडर का उसको भी इसमें एड़ कर देना है अब यहां तक आपको बिल्कुल सेम प्रोसेस फोलो करना है लेकिन यहां पर आते हुए कई चीजे चेंज हो जाती है कई बार वैदर का फर्क पड़ता है और कई बार किसी भी अलग क्वालिटी का अगर हम चॉक पाउडर लेते हैं तो उसका अगर आपको यहां लगता है जो बहुत स्मूध ना हो जाए और बहुत ही अच्छे से आपको खुद फील ना होना शुरू हो जाए कि जो आपकी क्ले है वो रेडी हो गई है अब यह देखिए कुछ इस तरह से आपकी जो क्ले है वो रेडी होगी हमने इसमें यहां पर टिशू पेपर एड़ किया है इस ट टाइट डब्बे के अंदर रख देना है अब यहां पर इस क्ले को मैंने बनाने के बाद इसको यूज करके देखा कि यह जो क्ले है क्योंकि क्या होता है जो हमारी होममेड कोई भी क्ले होती है ऐसा कभी नहीं होता कि वो श्रिंक ना हो थोड़ा बहुत जरूर श्रिंक होत रिए के साथ जो फटी की को काफी सोफ्ट बनी है अगरront तो इसको नवी क्लेख्स लिए अच्छी रहने वाली हैं जो कि उफScript में कर सकते हैं बस इसके साथ काम करते हुए आपको कुछ चीजों को ध्यान में रखना है सबसे पहले तो ये जब भी आप इस clay के साथ काम कर रहे हैं तो अपने काम को थोड़ा सा जितना आपको thickness देनी है उससे थोड़ा सा ज़्यादा दे आप यहाँ पर देख रहे होंगे जो मैं डोरी बना रही हूँ वह मैं थोड़ी सी मोटी बना रही हूँ वो इसलिए क्योंकि ये जो clay है वो थोड़ा सा श्रिंक होती है मैं आपको ये भी दिखाऊंगी ये कितना श्रिंक होगी लेकिन इसके साथ अगर आप practice कर रहे हैं अगर आप beginners हैं और जो molded clay है आप हो ज़्यादा उसको use नहीं कर सकते क्योंकि काफी expensive होती है और उसको reuse भी नहीं कर सकते हैं वो साथ के साथ सूख जाती है तो इन सब चीजों से बचने के लिए और अपने art को improve करने के लिए इस clay के साथ आप बहुत अच्छे से काम कर सकते हैं अब इस तरह से धीरे-धीरे से मैंने यह जो हमारा काम है इसको complete कर लिया है और अब मैं आपको दिखाऊंगी यह कितना shrink होती है ताकि आपको idea हो जाए कि इसके साथ काम करते हुए आपको कितना अपनी clay को अच्छे से use करना है अब यहां पर जो हमारा artwork है वो एक्तम dry हो गया है इसको dry होने में थोड़ा सा ज्यादा time लगता है मॉल्डिर clay से compare करें तो उसके बाद यहां पर देखें जो मैंने artwork बनाया तो उसमें थोड़ा थोड़ा सा gap मुझे नजर आ रहा है इसका मतलब इतना percent जो हमारी क्ले है वो shrink होई है तो इस चीज़ से आपको घबराना नहीं है बस अपने artwork को उसी तरह से बनाना है कि अकर व मैंने इसके उपर red color कर लिया है आप चाहें तो किसी भी color में बना सकते हैं इस तरह के दो artwork बनाकर आप अपनी वोल के उपर अगर थोड़ा सा उपर नीचे लगाएंगे तो बहुत ही सुन्दर लगते हैं अब इसके बाद जल्दी से इसके उपर color करते हैं और देखते हैं मिरर लगाने के बाद कैसा लगता है वीडियो को अगर आपने यहां तक देखा है तो प्लीज लाश्ट तक जरूर देखेगा आपके लिए मैं कुछ लेकर आई हूं जिससे कि आप अपने artwork को और भी इंप्रूव कर सकते हैं अगर आज की वीडियो आपके किसी भी काम आए और आपको यूसफुल लगे तो प्लीज लाइक करिएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आप लिपनार्ट पसंद करते हैं और आपकी कुछ कोश्चन है या दाउट है तो आप मुझे कमेंट करिएगा मैं सारी कोश्चन के जवाब अपनी नेक्स्ट व झाल